तो आपने एक एसिड लिया एंड एक बेस लिया, इन दोनों को आपस में रिएक्ट किया और उससे बनके तैयार हुआ सॉल्ट एंड वाटर। इस रिएक्शन को बोला जाता है neutralisation reaction. This reaction is known as neutralisation reaction. Neutralisation reaction. जब कभी भी एक एसिड एक बेस के साथ रिएक्ट करता है तो उस रिएक्शन को बोला जाता है न्यूट्रलाइजेशन रिएक्शन। क्यों? क्योंकि यहाँ पर क्या हो रहा है, यहाँ पर न्यूट्रल प्रोडक्ट बनके तैयार हो रहा है। देखो सॉल्ट न्यूट्रल है ना, एसिड है ना बेस है, क्योंकि एसिड और बेस आपस में रिएक्ट किए, दोनों एक दूसरे के इफेक्ट को कैंसिल कर दिया, तो जो चीज बन के आई वो है न्यूट्रल, इसलिए इसको न्यूट्रलाइजेशन रिएक्शन भी बोला जाता है। एंड ये जो रिएक्शन है it is exothermic reaction. Exothermic reaction होती है ये, और एक्सोथर्मिक रिएक्शन का मतलब ऐसे रिएक्शन जो हीट प्रोड्यूस करें। तो जब कभी भी एक एसिड एक बेस के साथ रिएक्ट करता है तो बहुत सारा अमाउंट ऑफ हीट रिलीज होता है। अच्छा, डेली लाइफ में भी आप देखोगे इसके एप्लीकेशंस, न्यूट्रलाइजेशन रिएक्शन के आप एप्लीकेशंस देखोगे अपनी डेली लाइफ में। जैसे सबसे पहला, किसी को एसिडिटी हो, आपने सुना होगा बड़े बुजुर्ग लोग बोलते हैं आज एसिडिटी हो रही है। एसिडिटी क्यों होती है? एसिडिटी इसलिए होती है क्योंकि पेट में excessive amount of HCl release होता है। आपको मालूम है आपके पेट में HCl है, हाइड्रोक्लोरिक एसिड है, वो क्या करता है? वो खाने को पचाने का काम करता है। तो कई बार बॉडी में क्या होता है, जरूरत से ज्यादा एसिड रिलीज हो जाता है, इतना हमको नहीं चाहिए, तो हमें चाहिए कि वो एसिडिटी, वो एसिड कम हो जाए। तो एसिड को कौन न्यूट्रलाइज करेगा? एक बेस। इसलिए हम लोग क्या करते हैं, हम लोग एक बेस को कंज्यूम करते हैं। बेस मतलब क्या हो गया, जैसे M G O H two है ना, M G O H two, ये एक बेस हो गया, हम उसको खा सकते हैं। या फिर एल्यूमिनियम हाइड्रोक्साइड है ना, A L O H three, हम लोग उसको भी खा सकते हैं। या फिर सोडियम हाइड्रोजन कार्बोनेट, वो भी खा सकते हैं, बेकिंग सोडा उसको बोलते हैं। तो एसिडिटी को कंट्रोल करने के लिए हम बेस का इस्तेमाल करते हैं, तो ये एक न्यूट्रलाइजेशन रिएक्शन है। दूसरा, जैसे अगर आपको किसी चींटी ने काट दिया, ठीक है, चींटी ने काट दिया, या फिर किसी मधुमक्खी ने काट दिया, अब चींटी हो गई, उसके अंदर कौन सा एसिड होता है? आंट, जो चींटी होती है उसके अंदर कौन सा एसिड होता है? फॉर्मिक एसिड, राइट। तो फॉर्मिक एसिड उसने आपके अंदर इंजेक्ट कर दिया, और आप अगर चाहते हो कि वो फॉर्मिक एसिड न्यूट्रलाइज हो जाए तो आपको क्या यूज करना पड़ेगा? बेस। आपको क्या यूज करना पड़ेगा? बेस। तो आप बेस यूज कर लो, N A O H, N A O H base use कर लो, या फिर आप इनफैक्ट साबुन भी, सोप भी रब कर सकते हो। साबुन, किसी चींटी ने काट लिया और वो आपको तकलीफ दे रहा है, उसके ऊपर साबुन रगड़ो, क्योंकि साबुन एक बेस होता है, राइट, तो उससे भी काम हो जाएगा आपका। या फिर घर में बेकिंग सोडा रखा होगा, बेकिंग सोडा, बेकिंग सोडा का भी इस्तेमाल आप कर सकते हो। Similarly wasp, W A S P, wasp पता है ना, ततैया, अच्छा, वास्प जब आपको काटता है तो वो एक बेस इंजेक्ट करता है आपकी बॉडी में, बेस। वो उल्टा देखो, आंट ने क्या किया, चींटी ने क्या किया, मधुमक्खी ने क्या किया, एसिड को इंजेक्ट किया, जबकि ततैया क्या कर रहा है, बेस को इंजेक्ट कर रहा है। अगर उसने बेस को इंजेक्ट किया तो आप साबुन लगाओगे कोई फर्क नहीं पड़ेगा, क्योंकि बेस को न्यूट्रलाइज कौन करेगा, एसिड। बेस को न्यूट्रलाइज कौन करेगा, एसिड। तो अगर कभी ततैया काट जाए तो ततैया का जो इफेक्ट है उसको कैंसिल आउट करने के लिए आप विनेगर का यूज कर सकते हैं, उसमें विनेगर लगा दीजिए, तो विनेगर क्या करेगा, उसको न्यूट्रलाइज कर देगा, क्योंकि उसने जो इंजेक्ट किया वो बेस है। अच्छा, एक सवाल है कि कौन ज्यादा खतरनाक होता है, एसिड होता है या बेस होता है? भाई दोनों ही इक्वल खतरनाक होते हैं। अब टीवी में हम लोग हमेशा ये सुनते हैं कि उस पर एसिड छिड़क दिया, ये एसिड डाल दिया, एसिड अटैक हुआ, तो इसलिए हमको ऐसा लगता है कि एसिड खतरनाक होते हैं, बेस नहीं होते। भाई बेस भी उतने ही खतरनाक होते हैं जितने एसिड होते हैं। तो अगर एसिड हुआ है तो एसिड के इफेक्ट को कौन खत्म करेगा, बेस, और अगर बेस इंजेक्ट हुआ है तो उसके इफेक्ट को कौन खत्म करेगा, एसिड। तो अगर ततैया ने काटा तो विनेगर लगाइए, विनेगर या एसिटिक एसिड भी बोल सकते हैं आप, वो लगा सकते हैं। अब कई बार कैसा होता है एसिड रेन, आपने पढ़ा होगा जूनियर क्लास में एसिड रेन। एसिड रेन क्या है कि देखो, आपने देखा होगा इंडस्ट्रियल एरिया से काफी सारा धुआं उठता है, सल्फर डाइऑक्साइड हो गया, कार्बन डाइऑक्साइड हो गया, ये आसमान में जाकर के वाटर वेपर के साथ रिएक्ट कर लेता है, है ना। जैसे सल्फर डाइऑक्साइड हो गया SO2, carbon dioxide हो गया CO2, ये क्या करेगा, वाटर के साथ रिएक्ट कर लेगा। अब जब वाटर के साथ रिएक्ट कर लेगा तो ये बनाएगा कार्बोनिक एसिड, है ना, H2CO3, या बनाएगा सल्फोनिक एसिड H2SO3। ये जो है what are these, these are acid, और यही जाकर के फिर धरती के ऊपर बरसते हैं। अब धरती के ऊपर बरसेंगे तो क्या होगा, तो जो जमीन होगी वो एसिडिक हो जाएगी। भाई अगर एसिड की बरसात होगी, आपने ये भी सुना होगा कि जैसे ताजमहल के 100 किलोमीटर के रेडियस में सारी फैक्ट्रीज को बंद करा दिया गया। क्यों? क्योंकि उन फैक्ट्रीज से कार्बन डाइऑक्साइड रिलीज हो रहा था, सल्फर डाइऑक्साइड रिलीज हो रहा था, जिसकी वजह से एसिड रेन हो रही थी। वो जो सल्फर डाइऑक्साइड होता है, कार्बन डाइऑक्साइड होता है, वो वाटर वेपर के साथ जुड़ करके सल्फोनिक एसिड बनाता है, कार्बोनिक एसिड बनाता है, और फिर वो एसिड रेन बन के बरसता है। और एसिड रेन बन के बरसता है तो जो ये ताजमहल है उसके ऊपर गिर रहा है तो कोरोड कर रहा है उसको, उसकी जो दीवारें हैं उसको खराब कर रहा है, इसलिए बंद करवा दिया, है ना। तो ये जो एसिड रेन है अगर खेतों के ऊपर गिरेगी तो फार्मिंग का क्या होगा, फार्मिंग का क्या होगा, तो फार्मिंग तबाह हो जाएगा, क्योंकि भाई एसिड थोड़ी बरसात करवानी है। तो जो किसान लोग हैं वो क्या करते हैं, एसिड रेन के इफेक्ट को कम करने के लिए स्लेक्ड लाइम डाल देते हैं खेतों में, स्लेक्ड लाइम। अभी जो स्लेक्ड लाइम है ये क्या है, बेस है। तो एसिड रेन जो हुआ उसका इफेक्ट कौन कम करेगा, एक बेस करेगा। तो बेस के नाम पे वो क्या छिड़क देते हैं, स्लेक्ड लाइम, जिसकी वजह से जो एसिडिक इफेक्ट है एसिड रेन की वजह से खेतों के ऊपर वो कम हो जाता है। तो कई सारी एप्लीकेशंस हैं जिसमें आप न्यूट्रलाइजेशन रिएक्शन का इस्तेमाल करते हो। एक और चीज जैसे टूथ डिके, सिमिलरली टूथ डीके में भी आप ये चीज़ देखोगे, टूथ डीके बोल सकता हूँ या फिर टूथ पेस्ट, है ना। देखो क्या होता है कि आपके दांत तब खराब होते हैं जब दांत का पीएच लेवल 5.5 से नीचे चला जाए। अच्छा, पीएच क्या चीज़ है ये अभी हम लोग देखने वाले हैं, राइट। तो देखो दांत में क्या होता है कि, अ, मतलब जब आप खाना खाते हो तो अगर ठीक से मुंह नहीं धोया तो दांतों में जो बैक्टीरिया होते हैं वो उस फूड पार्टिकल को कंज्यूम करके उसका, उसको एसिड में कन्वर्ट कर देते हैं। अगर आपने खाना खाया और मुंह नहीं धोया तो जो दांतों में बैक्टीरिया होते हैं वो क्या करते हैं, उसी फूड पार्टिकल जो अटके हुए फूड पार्टिकल्स हैं उसी को कंज्यूम करके उसका एसिड बना देते हैं, उसका एसिड बना देते हैं। अब वो जो एसिड होता है वो आपके दांतों को कोरोड कर देता है। क्या कर देता है वो? दांतों को कोरोड कर देता है। तो उस कोरोजन से बचने के लिए आपको या तो कंटिन्यूसली मुंह धोना पड़ेगा। कंटिन्यूसली मुंह धोएंगे तो क्या होगा, वो जो फूड पार्टिकल होंगे वो जो दांतों में अटके हुए वो तो वैसे बह जाएंगे, बैक्टीरिया वैसे ही बह जाएंगे, राइट। और आपको करना क्या है, आपको एक ऐसा टूथपेस्ट यूज करना है जिसका नेचर बेसिक हो, जो बेस हो, ठीक है। तो बैक्टीरिया ने आपके दांतों में एसिड प्रोड्यूस किया तो न्यूट्रलाइजेशन के लिए आप एक ऐसा टूथपेस्ट यूज करेंगे जो बेस होगा। तो एसिड एंड बेस आपस में रिएक्ट करेंगे तो जिसकी वजह से जो प्रोडक्ट बन के तैयार होगा वो न्यूट्रल होगा और वो न्यूट्रल आपके दांतों को बचाएगा। तो याद रखिए, या तो दांतों को बार-बार धोते रहिए या फिर टूथपेस्ट का इस्तेमाल कीजिए, अच्छे टूथपेस्ट का। अच्छे टूथपेस्ट नॉर्मली बेसिक होते हैं इन नेचर, तो ये भी न्यूट्रलाइजेशन रिएक्शन में आता है। अब हमने ये तो देखा कि एसिड को और बेस को कैसे आइडेंटिफाई किया जाए यूजिंग अ इंडिकेटर, लेकिन अब हमको ये जानना है कि हमारे सामने जो एसिड अवेलेबल है वो कितना स्ट्रांग है, वो कितना स्ट्रांग है, ये हम कैसे जानेंगे। तो इसके लिए मार्केट में एक पीएच पेपर आता है। क्या आता है? एक पीएच पेपर। तो इस पीएच पेपर को आप सॉल्यूशन में डिप करते हो, जो भी सॉल्यूशन आपको दे रखा है, एसिड दे रखा है, बेस दे रखा है या न्यूट्रल दे रखा है, तो पीएच पेपर को आप उसमें डिप करते हो। तो जब आप उसमें डिप करते हो तो उस पीएच पेपर का कलर चेंज हो जाता है, है ना, वो एक कलर उसके ऊपर डेवलप हो जाता है। उस कलर को आप कंपेयर करते हो, उस कलर को आप कंपेयर करते हो with the universal indicated paper, है ना। यूनिवर्सल किसके साथ आप उसको कंपेयर करते हो? Universal indicator paper, universal indicator paper, उसके साथ आप उसको कंपेयर करते हो और आपको मालूम पड़ जाता है कि ओके इसका पीएच इतना इतना है। तो पहले तो ये यूनिवर्सल इंडिकेटर पेपर क्या होता है, देखो जरा, ये एक ऐसा पेपर टाइप का रहता है, ये देखिए ये एक पेपर है एंड इस पेपर में डिफरेंट सेट ऑफ कलर्स होते हैं, डिफरेंट सेट ऑफ कलर होते हैं एंड हर एक कलर का अपना एक कोड होता है। जैसे ये जो है ये पीएच स्केल है, राइट, तो ये जीरो पीएच है एंड पीएच मैक्सिमम जाता है 14, सेंटर में आता है 7, सेंटर में आता है 7, राइट। अब ये देखिए 1 2 3 4 five six seven है ना, ये this is one two three four five six seven. उसके बाद eight nine ten eleven twelve thirteen और ये fourteen, eight nine ten eleven twelve thirteen fourteen, right. अच्छा, ये जो लेफ्ट साइड है जीरो से लेकर के लेस देन सेवन, अगर ये आ रहा है तो इसका मतलब वो एसिडिक सॉल्यूशन है, और अगर पीएच सेवन से ज़्यादा हो फोर्टीन तक तो इसका मतलब सॉल्यूशन क्या है, बेस है। It is a basic solution, right, it is a basic solution. तो याद रखो पीएच स्केल जो है वो जीरो से लेकर के फोर्टीन तक रहता है। कहाँ? जीरो से लेकर के फोर्टीन तक। जितना कम होगा, जितना कम होगा वो उतना ही स्ट्रॉन्ग एसिडिक होगा। मतलब लेफ्ट साइड को अगर जाओगे तो वो स्ट्रॉन्ग एसिडिक की कैटेगरी में आएगा, राइट। और अगर आप राइट में जाओगे तो वो स्ट्रॉन्ग बेसिक की कैटेगरी में आएगा, तो वो स्ट्रॉन्ग बेसिक की कैटेगरी में आएगा। अच्छा, कलर वाइज, तो कलर वाइज उसका कलर कुछ ऐसा होता है कि अगर आप लेफ्ट साइड की तरफ हो तो red colour, red colour, right. उसके बाद ये यहाँ पर देखो, ये तो मैं अप्रोक्सीमेट बता रहा हूँ, ऐसा कुछ एक जैसे मैं इसमें जो कलर बनाऊंगा वो एक्चुअली उतना तो मैच नहीं करेगा। तो ये देखिए ये कुछ ऐसा है यहाँ पे। So this is the orange colour, यहाँ पर ये ऑरेंज कलर का स्ट्रिप आता है, this is orange. फिर उसके बाद ये वाला जो कलर है ये येलो बन जाता है, येलो, राइट। उसके बाद आप थोड़ा आगे जाओगे तो ये green colour, this is yellow के बाद ये जो कलर है ये यहाँ पर ग्रीन, ग्रीन के बाद फिर आता है ब्लू, ये देखिए this is the blue, ये यहाँ पर this is blue colour, और उसके बाद ये लास्ट में violet colour, this is violet colour, ठीक है। तो आपको करना क्या है, आपको एक पीएच पेपर लेना है। ये देखिए लेट से ये एक पीएच पेपर है, आपने एक पीएच पेपर लिया और इस पीएच पेपर को डिप किया आपने एक सॉल्यूशन में। तो मान लीजिए ये एक सॉल्यूशन था, इस सॉल्यूशन के अंदर आपने पीएच पेपर को डिप किया। पेपर को डिप करने के बाद जब आपने पेपर को बाहर निकाला तो आपने देखा कि उसका जो कलर है वो ब्लू हो रखा है। ये जो पीएच पेपर आपने लिया ये पीएच पेपर ब्लू हो रखा है, this is showing you blue colour, this is blue colour. तो आपको समझ जाना है कि कलर इसका ब्लू आया, अब ब्लू को कंपेयर करो तो ब्लू की कैटेगरी क्या है, ये है। तो इसका मतलब जो इसका पीएच है वो लगभग नाइन के बराबर है, इसका जो पीएच है वो नाइन के बराबर है। तो समझ में आया क्या करना है? देखो फिर से समझो क्या करना है आपको। आपको एक पीएच पेपर लेना है, उसको सॉल्यूशन में डुबाना है। डुबाने के बाद आपको देखना है कि उसके ऊपर कौन सा कलर आया। जैसे यहाँ पर मैं एक एग्जांपल ले रहा हूँ कि ब्लू कलर आया, वो जो पीएच पेपर है उसका कलर ब्लू हो गया। अब जब उसका कलर ब्लू हो गया तो आपको इसके साथ कंपेयर करना है। What is this? This is the universal indicator paper. ये जो मैंने नीचे बना रखा है, this is the universal indicator paper. अब ये जो ब्लू कलर है आपको देखना है कि ब्लू कलर का जो रेंज है वो कहाँ पर आ रहा है। तो आपने देखा कि जो ब्लू कलर है वो नाइन को इंडिकेट कर रहा है। इसका मतलब आपने जो सॉल्यूशन ले रखा है उसका पीएच नाइन के अप्रोक्सीमेट है, नाइन के अप्रोक्सीमेट। अप्रोक्सीमेट मैं इसके लिए बोल रहा हूं because ये कंफर्म आप एकदम correct to pin to pin आप बोल नहीं सकते हो, एक रफ बता सकते हो कि नाइन आया।
सिमिलरली एक दूसरा सॉल्यूशन है, उस दूसरे सॉल्यूशन में आपने सेम काम किया, आपने ये पीएच पेपर लिया, उस सॉल्यूशन में आपने डिप किया, उसमें आपने डिप किया और डिप करने के बाद उसका जो कलर निकल के आया, डिप करने के बाद आपने उसको बाहर निकाला, उसका जो कलर है वो ऑरेंज निकल के आया, उसका कलर ऑरेंज निकल के आया। अब भाई ये जो कलर है ये ऑरेंज है, तो कंपेयर करके देखो यूनिवर्सल इंडिकेटर पेपर के साथ, तो ये क्या बता रखा है, फोर टू फाइव के बीच में बता रखा है। तो इसका मतलब जो इसका पीएच है वो लगभग अराउंड फोर या तो फाइव के आसपास का है। इसका जो कलर है वो फोर या मतलब इसका जो पीएच है वो फोर या तो फाइव के बराबर का रहेगा। तो पीएच पेपर लेना है, उसको सॉल्यूशन में डिप करना है, सॉल्यूशन में डिप करते ही उसका एक सर्टेन कलर आ जाएगा, उस कलर को यूनिवर्सल इंडिकेटर पेपर के साथ मैच कर देना है और उससे आपको उसका पीएच समझ में आ जाएगा। याद रखना अगर pH is less than seven, pH जो है वो अगर लेस देन सेवन है तो इसका मतलब जो सॉल्यूशन है आपके पास वो एसिडिक है, जो सॉल्यूशन है वो एसिडिक है। अगर पीएच बराबर सेवन आ रहा है इसका मतलब जो सॉल्यूशन है वो न्यूट्रल है, सॉल्यूशन न्यूट्रल है। और अगर pH is greater than seven तो solution is basic, the solution is basic. Okay, तो कोई पूछेगा कि सर ये पीएच क्या चीज है, पीएच मतलब एग्जैक्टली ये वर्ड क्या है, पीएच क्या है? तो पीएच असल में होता क्या है, पीएच बोल सकते हो आप, this is representing power of hydrogen. pH क्या है, pH is power of hydrogen है कि हाइड्रोजन के ऊपर कौन सी पावर है। अगले साल पढ़ोगे आप क्लास टेन इलेवेंथ में जब आप आओगे तो पीएच को और डीपली पढ़ोगे। पीएच मतलब क्या, power of hydrogen, pH power of hydrogen. अगर कोई बोले पीएच की डेफिनेशन क्या है, तो पीएच की डेफिनेशन है कि what is pH, pH is negative, pH is negative logarithm, pH is negative logarithm of hydrogen ion concentration, hydrogen ion concentration. pH is negative logarithm of hydrogen ion concentration. Actually जो पीएच का फॉर्मूला होता है वो ये होता है minus log of H plus ion concentration. अब ये फॉर्मूला अभी आपके किसी काम का नहीं है क्योंकि इतना डीपली आपने पढ़ाई नहीं है, आपको लॉग नहीं पता, आपको कॉन्सेंट्रेशन निकालना नहीं पता, तो आप पीएच भी नहीं निकाल पाओगे। इसलिए बस इस मोमेंट पे इतना जान लो कि अगर पीएच लेस देन सेवन निकल के आ रहा है किसी चीज का फाइनली, तो वो एसिडिक है, इक्वल टू सेवन तो न्यूट्रल, और ग्रेटर देन सेवन तो वो बेसिक सॉल्यूशन है। So what is pH? pH is called as power of hydrogen. और हम यहाँ पर हाइड्रोजन ही क्यों बोल रहे हैं? हाइड्रोजन हम लोग इसके लिए बोल रहे हैं क्योंकि आप जानते हैं कि एसिड के मामले में कौन होता है, एसिड के मामले में H plus represent करता है। H plus जितना ज़्यादा होगा वो उतना ही ज़्यादा एसिड होएगा, राइट।
एंड बेस के मामले में ये कौन होता है? OH। और बाद में चल करके आपको एक चीज़ पता चलेगा कि pH एंड pOH का जो सम है वो लगभग 14, लगभग क्या 14 ही होता है। pH plus pOH is 14। तो इसीलिए बेस के मामले में हम लोग pOH का इस्तेमाल ना करके pH ही बोलते हैं, pH ही बोलते हैं, ठीक है। तो pH होता तो पावर ऑफ हाइड्रोजन है, तो ये मत सोचना कि सर बेस में तो OH होता है तो फिर हम उसकी बात क्यों कर रहे हैं, pH की बात क्यों कर रहे हैं। देखो एसिड के लिए भी हम पीएच बोल सकते हैं, बेस के लिए भी पीएच बोल सकते हैं। फर्क इतना है कि कैलकुलेशन के दौरान एसिड का जो पीएच है वो जीरो से लेकर सेवन तक आता है और बेस का सेवन से फोर्टीन तक आता है। ये जो मैंने आपको बताया pH plus pOH equal to fourteen, इसको फिलहाल के लिए भूल जाओ, इसको भूल जाओ। और यहाँ तक कि ये जो मैंने डेफिनेशन आपको बता रखी है pH is negative logarithm of hydrogen ion concentration, याद हुआ तो अच्छी बात है, नहीं हुआ तो कोई टेंशन नहीं। अभी ये एक लिस्ट देखिए, पीएच स्केल यहाँ पर दे रखा है, तो सेवन पे न्यूट्रल, देखिए ज़रा सेवन पे वाटर बता रखा है, मतलब वाटर न्यूट्रल है। जीरो देखिए, जीरो पे बैटरी एसिड है। अब बैटरी एसिड जो है वो सबसे ज़्यादा एसिडिक है क्योंकि बैटरी में एसिड ही यूज़ होता है, हाइड्रोक्लोरिक एसिड ये रहता है, एच टू एस ओ फोर रहता है, राइट। उसके बाद देखिए स्टमक, स्टमक का पी एच वन है, आपके पेट के अंदर जो एच सी एल है उसका पी एच वन है। विनेगर देखिए, विनेगर का टू है, ऑरेंज का थ्री है, टोमेटो का फोर है, है ना, ब्लैक कॉफ़ी का फाइव है, मिल्क का सिक्स है। मतलब जान रहे हो क्या, दूध भी एसिडिक नेचर का रहता है, दूध भी एक एसिड है, कॉफ़ी एसिड है, टमाटर एसिड है, ऑरेंज जूस, ये देखिए ये खट्टे खट्टी चीज़ें हैं, ये सब एसिड है, राइट। वाटर न्यूट्रल है। सी वाटर देखिए आठ इसका आ रहा है, मतलब बेस है। बेकिंग सोडा भी बेस है, है ना। इनडाइजेशन टैबलेट, ये जो आप टैबलेट खाते हो ये भी बेसिक नेचर के होते हैं। अमोनिया सॉल्यूशन बेस है, soapy water base, bleaching base है, ड्रेन क्लीनर ये भी बेस है, राइट। तो देखिए बेस की कैटेगरी कहाँ से कहाँ तक आ रही है, सेवन के बाद बेस है और सेवन से पहले एसिड है। तो एसिड एंड बेस को आप नाप सकते हो पीएच स्केल से, राइट। तो देखो ये देखो स्केल में देखो रेड कलर की तरफ जो है वो एसिड रिप्रेजेंट कर रहे हैं और वॉयलेट की तरफ वाले बेस रिप्रेजेंट कर रहे हैं। दूसरी एक बात समझिए, मान लीजिए किसी ने एच सी एल ले रखा है, किसी ने एच सी एल ले रखा है, एक जस्ट एग्जाम्पल के लिए एक स्पून डाल रखा है इन एक लीटर वाटर में, और एक दूसरे बंदे ने एच सी एल ले रखा है, उसने एक स्पून डाल रखा है दो लीटर वाटर में, दो क्या दस लीटर, दो की जगह दस लीटर वाटर में डाल रखा है। तो मुझे बताओ क्या दोनों का पीएच सेम होगा? पहले वाले ने एच सी एल ले रखा है, एक स्पून डाला है उसने एक लीटर के बर्तन में, दूसरे ने एक स्पून डाल रखा है एच सी एल दस लीटर के बर्तन में, क्या दोनों का पीएच सेम होगा? तो ये बात याद रखना, दोनों का पीएच अलग-अलग होगा। ऐसा नहीं है कि दोनों एच सी एल है इसके लिए दोनों का पीएच सेम होगा। मैंने देखा है कई बार लोगों को ऐसा लगता है कि ये दोनों ही एच सी एल है, इसका मतलब दोनों का पीएच सेम होगा। जी नहीं, पीएच डिपेंड करता है कि कितना डाइल्यूशन हो रखा है, पीएच डिपेंड कर रहा है कितना डाइल्यूशन हो रखा है, राइट। आप जितना ज़्यादा डाइल्यूशन करोगे, जितना ज़्यादा डाइल्यूशन करोगे पीएच उतना ही ज़्यादा बढ़ता चला जाएगा एक सर्टेन लिमिट तक, ओके, एक सर्टेन लिमिट तक।
तो अगर इस पहले वाले का पीएच वन है तो इस दूसरे वाले का पीएच टू है, अगर पहले वाले का पीएच टू है तो दूसरे वाले का थ्री है, अगर पहले वाले का थ्री है तो दूसरे वाले का फोर है, दूसरे वाले का फोर है। समझ गए? तो डाइल्यूशन किस लेवल पे है उस लेवल पे पीएच चेंज होना शुरू हो जाता है। ज्यादा डाइल्यूट करोगे, मान लो आपने और ज्यादा डाइल्यूट कर दिया है, ये देखिए जस्ट मैं एक एग्जांपल ले रहा हूँ, this is just an example, क्योंकि एक्चुअल कैलकुलेशंस इसकी थोड़ी अलग हो जाती है, उसमें फॉर्मूले लगते हैं। मान लीजिए वन स्पून को मैंने हंड्रेड लीटर में डाल रखा है, अब क्या होगा, सेम एच सी एल ही है, क्या पीएच सेम रहेगा, अलग होगा? ऑब्वियसली अलग होगा। अगर इस पहले वाले का पीएच वन है तो दूसरे का पीएच टू होगा, तीसरे का पीएच यहाँ पर थ्री हो जाएगा। समझ गए? तो आप जितना ज़्यादा डाइल्यूट करोगे उतना ही ज़्यादा पी, उतना ही पीएच बढ़ता चला जाएगा। इससे फर्क नहीं पड़ता है कि आप क्या ले रहे हो, तीनों केस में एचसीएल है लेकिन तीनों केस में पीएच अलग है, क्योंकि तीनों केस में डाइल्यूशन का लेवल अलग-अलग है।